गुरुग्राम के एक Terrace Kitchen में इस वक्त मैं हूं और यहां पर बन रहा है दादी नानी वाला देसी भोजन। मेरे हाथ में देखिए ये चटनी है, ये चटनी सिलबट्टे पर पिसी हुई है, ये मक्खन है और ये पीछे देखिए चूल्हे पर रोटी बना रही सुमन जी और ये मिट्टी की हांडी में दाल बनाई गई है, इसमें मिट्टी के पतीले में सब्जी है और रोटी के साथ ये सब चीजें गुरुग्राम के लोगों को दादी नानी वाला टेस्ट देने के लिए तैयार की जा रही हैं। सुमन जी ने ये गुरुग्राम में वेंचर शुरू किया है। ये वेंचर कैसा है, क्या क्या मेन्यू रहता है इसमें, कमर्शियली कितना प्रॉफिटेबल है, यानी कि कोई ये बिजनेस के रूप में शुरू करे तो कितना प्रॉफिटेबल है और क्या टेस्ट है, पूरी जानकारी देंगी सुमन जी। और जैसा आप जानते हैं कि Technical Farming की मुहिम है कि अच्छा काम करने वालों को सीधा आपसे मिलवाएं, ये कोई कमर्शियल वीडियो नहीं है। कोशिश सिर्फ इतनी है कि आपको कुछ यूनिक चीजों के बारे में जानकारी मिले। तो चलिए शुरू करते हैं।
Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
सुमन जी नमस्ते।
नमस्ते सर।
ये जो आपने भोजन बना रहे हैं, टीचर हैं आप, लेकिन टेरेस पर आपने ये कॉन्सेप्ट शुरू किया, क्या आइडिया था, लोगों को बताइए कि क्यों शुरू किया आपने?
सर शुरू तो शौक की वजह से हो गया। बच्चों को देसी खाना खिलाना था, जो मैंने अपने बचपन में खाया, अपने बच्चों को वो टेस्ट वापस उनको डेवलप कराना था, क्योंकि आजकल बच्चे फास्ट फूड की तरफ भागने लगे और मैं चाहती हूँ कि मेरे बच्चे उससे बचकर अपने ऑथेंटिक फूड की तरफ आएँ, जो मैंने अपने बचपन में खाया था।
जी।
इसके अलावा मिट्टी के बर्तनों में बनाने का जो सिलसिला शुरू हुआ वो मेरे लॉकडाउन के टाइम पर, जब मेरी मम्मी बीमार थी, उन्हें कैंसर था और डॉक्टरों से पता चला कि मिट्टी के बर्तन ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं, तब उस समय शुरू किए। मम्मी तो नहीं रही लेकिन बर्तन रह गए और तब से हमने इन बर्तनों को नहीं छोड़ा। हमारे घर में पूरा खाना हम इन्हीं में बनाते हैं, इसी तरह चूल्हे पर बनाते हैं। मेरे बच्चों को बहुत अच्छा लगता है, सिलबट्टे की चटनी बनती है, घर में मक्खन निकलता है, वो मदर इन लॉ है, वो हेल्प कर देती हैं, दही जमाना, मक्खन निकालना, बिलोना विधि से वो सब करके मुझे दे देती हैं, बाकी सारा काम मैं कर लेती हूँ। मेरे साथ साथ मेरी कलीग्स, उनको खाना पसंद आया, पहले अपने लिए शुरू किया, फिर दोस्तों को खिलाया और उन्हीं दोस्तों ने मुझे मोटिवेट किया कि इसे बड़े लेवल पर ले जाओ, जो और लोग दूर दूर बैठे और खाना चाहते हैं उनको इंट्रोड्यूस कराओ, तो तुम इसको एक बिजनेस पर्पज से भी कर सकती हो। बस वहीं से वो आइडिया मिला और पिछले साल से हमने ये प्रोसेस शुरू कर दिया। हम ऑनलाइन भी खिला भेजते हैं और कुछ दो चार लोगों को यहाँ बुलाकर भी खिला सकते हैं। अभी हमारे पास इतना स्पेस है क्योंकि हम टेरेस पर करते हैं और हमारे टेरेस पर इतनी ही जगह है फिलहाल कि हम एक बार में चार से छह लोगों को बिठाकर खिला सकें।
तो अभी मतलब आपने शौकिया शुरू किया लॉकडाउन में, क्योंकि आपका पेशा टीचिंग का है, लेकिन फिर भी आपका खाना बनाना अच्छा लगता था तो वो पुरानी चीजें आपने ली।
हाँ जी। जी।
लोगों का क्या रिस्पॉन्स है अभी, मतलब जब ये खाना जो खाते हैं और वो कितना आपको लगता है कि लोगों में इसकी चाहत है?
सर, जिन लोगों ने बचपन में कभी खाया ना, वो लोग तो वाकई में बहुत खुश होकर खाते हैं क्योंकि उन्हें अपनी पुरानी यादें ताज़ा हो जाती हैं। और दूसरा मुझे मोटिवेशन मिला कि मेरे ही कुछ कलीग्स या जो कस्टमर बने उनके बच्चों ने घिया का रायता या घिया की सब्जी खा ली, क्योंकि वो हमने ऑथेंटिक तरीके से बनाई, जैसे मेरी दादी नानी बनाती थी और हांडियों में बनाते हैं, तो इस वजह से उसका टेस्ट जो है एकदम डिफरेंट हो गया। बच्चों को यही नहीं पता चला कि वो घिया खा गए। यहाँ तक कि मेरा खुद बेटा जो है वो घिया खाने के बाद कहता सब्जी बहुत टेस्टी थी, थी किसकी? और जब पता चला घिया था तो उसके बाद अब उसको रहता है कि पता नहीं क्या क्या आप बना के खिला दोगे मुझे इसमें जो मैं नहीं खाता हूँ। तो और खुशी मिलती है कि कम से कम जो चीज़ें बच्चे छोड़ते जा रहे हैं इस पारंपरिक तरीके से अगर वो खा रहे हैं तो बहुत अच्छा है। तो सर इसी तरह से बस मन खुश होता है, लोग तारीफ करते हैं और बहुत सारे बुजुर्ग लोग जब खाना मंगवा कर खाते हैं और बोलते हैं कि बेटा कभी तेरी आंटी ने ये खिलाया था, छः साल हो गए आंटी को गए, तब से अब खाना मिला इस तरह का, तो और खुशी होती है कि चलो मैं एटलीस्ट उनको वो खुशी दे पाती हूँ जिसकी वो चाहत रखते हैं।
यानी कि वो पुरानी चीज़ें याद हो जाती हैं जो खाना वो बचपन में खाते थे।
हाँ जी, बिल्कुल।
तो अगर कमर्शियली बात करें तो क्या संभावना है?
सर कमर्शियली देखो है तो टफ, लेकिन कोशिश जारी है और जैसा रिस्पांस आता है उससे लगता है कि अगर सिटिंग मेरी अच्छी हो जाती है तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस होगा। सिटिंग में वीकेंड में आठ दस लोग आराम से आ जाते हैं मेरे पास खाने के लिए। तो साइड की तरफ देख, साइड बिजनेस देखूँ तो उतना भी मेरे लिए काफ़ी है अभी तो। और सबसे ज़्यादा खुशी तब होती है जब लोग खुश होकर ये बोलते हैं कि बचपन याद आ गया।
मेन्यू में क्या क्या रखते हैं?
सर मेन्यू में दाल तो होती ही होती है, कढ़ी पकौड़ा होता है, बाकी जो भी सीजनल वेज होती है वो सब बनती है। और उसके अलावा ऑन डिमांड बच्चों को पनीर पसंद होता है तो बीच बीच में पनीर बनाती रहती हूँ किसी ना किसी फॉर्म में, क्योंकि उसके सहारे बच्चे जो है चटनी वगैरह खाते हैं। और चटनी हमारे पास कई तरह की हो जाती है, लहसुन लाल मिर्च की होती है, भुने हुए आलू की होती है, धनिया की होती है, पुदीना और प्याज की होती है। अभी कचरी चल जाएगी तो कचरी की भी बनाएंगे।
तो ये चटनी भी आपकी बड़ी फेवरेट है, लोग पसंद करते
हाँ जी, चटनी इतनी पसंद आती है लोगों को कि कई कई दिन के लिए स्टोर करके रखते हैं, मंगवाते हैं। और एक मेरी कस्टमर है, उनकी बेटी छोटी है अभी, ग्रेड वन टू में है, बट बहुत पसंद करती है वो चटनी को। तो वो हमेशा यही बोलते हैं कि जब कभी ज़्यादा बल्क में बनाओ तो मुझे बता देना, ढाई सौ एम एल मुझे भी चाहिए बेटी के लिए। और मंगवाते रहते हैं वो लोग मक्खन और चटनी, ये तो बच्चों को बहुत पसंद आने लगा है।
यानी कि मक्खन चटनी खास रेसिपी है आपकी इस भोजन में।
हाँ जी।
बाकी आप हांडी में पकाते हैं मिट्टी की में, और चूल्हे तवा भी शायद मिट्टी का है आपका।
हाँ जी। हाँ जी, तवा भी मिट्टी का है और चूल्हे पर ही बनाते हैं।
तो अगर इसे फुल टाइम किया जाए तो संभावनाएं हैं इसमें।
बिल्कुल है सर, फुल टाइम अगर मैं करूँ तो बहुत अच्छा चल सकता है।
अभी पार, पार्शियली कर रहे हैं, मतलब पार्ट टाइम।
पार्शियली करती हूँ, हाँ जी।
एक थाली कितने की है बेसिकली जो आप कस्टमर को देते हैं?
सर हमारे पास दो तरह की थाली होती है, जिसमें एक थाली में एक सब्जी और दो तरह की चटनी, मक्खन, छाछ या रायता ऑन डिमांड जैसा कस्टमर को चाहिए, और दो रोटी और थोड़े चावल होते हैं उसमें। वो होती है हमारी दो सौ रुपये की, दो सौ एक की रखी हुई है शगुन के तौर पर। और दूसरी हमने जो बनाई है उसमें हमारी दो सब्जी, एक दाल और एक कोई भी सीजनल सब्जी होती है, और दो चटनी, मक्खन, छाछ या रायता जो भी डिमांड होती है कस्टमर की, थोड़े चावल और दो रोटी होती है। कई बार हम रोटी, मिसिया रोटी भी बनाकर देते हैं, उसमें मतलब बेसन और कुछ मसाले मिलाकर अलग तरह से बनाकर देते हैं। कई बार हम लोग ऑन डिमांड मल्टीग्रेन की भी बनाकर देते हैं, कुछ लोग मंगाते हैं कि हमें मल्टीग्रेन वाली चाहिए तो हम उनके लिए वो भी बनाकर दे देते हैं। इस तरह से हमारी थाली होती है। बाकी किसी को और एक्स्ट्रा चाहिए होता है तो वो अलग से डिमांड कर देते हैं कि हमें रोटी एक्स्ट्रा चाहिए, चटनी या मक्खन। वैसे बेसिकली मक्खन और चटनी की ज़्यादा डिमांड रहती है एक्स्ट्रा की, कि एक प्लेट के अलावा अलग से मंगाया जाता है कि चटनी मक्खन एक्स्ट्रा चाहिए हमें।
आप ये होम डिलीवरी भी करते हैं, मतलब डिलीवरी कैसे करते हैं?
सर होम डिलीवरी भी होती है, हम ऊबर कनेक्ट में एक पैकेज डिलीवरी का ऑप्शन होता है, अभी तो उसके थ्रू भेजते हैं। तो जो भी मंगाता है उसकी लोकेशन और एक पिन आता है, हम पिन के साथ उसको शेयर कर देते हैं। फिर डिलीवरी चार्ज वही लोग पे करते हैं जो मंगवाते हैं और आसानी से हो जाती है।
तो लोग घर मंगवाना ज़्यादा पसंद करते हैं या साथ बैठकर खाना ज़्यादा पसंद करते हैं यहाँ?
नहीं, साथ बैठकर खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। जिन्होंने टेस्ट लिया हुआ है ऑलरेडी चूल्हे का, वो तो यही चाहते हैं कि हम यहीं बैठकर खाएं।
तो मत
लेकिन कुछ लोग जो नहीं निकल सकते या अ, मेरे पास भी उस नहीं होता है समय कि भाई मैं बिठा कर खिला पाऊँ, तो ऑनलाइन डिलीवरी हो जाती है। काफ़ी लोग मंगवाते भी हैं। आज भी जो लोग आए थे वो हमेशा मंगवाते ही हैं। आज फर्स्ट टाइम वो खाने के लिए आए थे क्योंकि मैंने अभी ओपन किया है कि आप आ सकते हो आप खाने।
तो मतलब आना भी चाहते हैं लोग, सही यहाँ बैठकर खाना चाहते हैं और कई बार नहीं पहुँच पाते तो डिलीवरी कर देते हैं आप ऑनलाइन।
हाँ जी, बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी। और कई बार बल्क में डिलीवरी भी आती है, किसी का कोई फंक्शन होता है छोटा-मोटा, कोई बर्थडे पार्टी, किटी पार्टी, तो वो लोग भी 2-3 दिन पहले ही बता देते हैं पूरे मेन्यू के साथ कि हमें इतना खाना भिजवा देना आप इतने बजे तक। यही मंगवाते हैं, यही मंगवाते हैं सर।
इसी खाने को।
चटनी, मक्खन, छाछ, चटनी की वैरायटी बोल देते हैं, 3-4 तरह की चटनी रखना, मक्खन खूब सारा देना, छाछ बहुत सारी देना।
अच्छा, छाछ मक्खन चटनी की विशेष डिमांड है,
हाँ, सब्जी तो बोलते हैं जो ज़्यादातर कढ़ी पकौड़ा मांगते हैं सब्जी, क्योंकि वो घर की छाछ की बनी होती है ना इसलिए। तो ज़्यादातर चटनी मक्खन इनका ऑर्डर होता है कि ये चाहिए हमें, और चूल्हे की रोटी होनी चाहिए। और सर्दियों में तो बाजरे की रोटी आती है तब और ज़्यादा डिमांड होती है, साग, बथुआ का रायता, इन सब के साथ।
तो देसी खाने को पसंद कर रहे हैं लोग।
हाँ जी, बहुत पसंद करते हैं। बस ये है कि मेहनत लगती है तो इसलिए लोग बनाते नहीं है, बना बनाया मिल रहा है तो सोचते हैं कि चलो एक बार तो खा ही ले।
तो दोस्तों, जैसा सुमन जी ने बताया कि लॉकडाउन में इन्होंने ये शुरू किया था कि कुछ देसी चीजें अपनाई जाएं, वो पुराना भोजन शुरू किया जाए खाना। तो पहले खुद शुरुआत की, जब इन्हें अच्छा लगा तो कुछ लोगों को ट्राई करवाया और उन्हें भी बहुत अच्छा लगा, तो ये धीरे धीरे इसको बढ़ाया। लेकिन अभी ये फुली कमर्शियली नहीं कर रही है, पार्ट टाइम जॉब है इनका, यानी कि सैटरडे संडे को करती है और ऑन डिमांड कुछ सप्लाई होती है, पर लोगों में डिमांड है। मैं एक बार आपको रेसिपी दिखा देता हूँ, फिर आपको कमर्शियल एंगल भी समझाएंगे कि कितना प्रॉफिटेबल हो सकता है। ये देखिए, इनकी खास चीज है मक्खन। ये अपने घर ही दूध जमाते हैं, बिलोते हैं और फिर ये मक्खन निकालते हैं। ये मक्खन बहुत टेस्टी होता है, लोग इसकी डिमांड करते हैं। और उसके बाद ये चटनी जो आपने देख रहे हैं, ये चटनी है, ये बहुत ही लहसुन की, लाल मिर्ची की चटनी, बहुत ही अच्छी चटनी बनती है। और दाल मिट्टी की हांडी, आप ये देखिए पीछे मिट्टी की हांडी आपको नजर आ रही है, मिट्टी का पतीला नजर आ रहा है, इन्हीं में ये सब्जी और दाल पकाते हैं। और फिर गेहूं की जो रोटियां हैं, गेहूं में चना मिलाते हैं और चने और गेहूं को खुद पिसवा करके फिर रोटी मिट्टी के तवे पर बनाते हैं। तो इस तरह से सारी चीजें देसी हैं और मिट्टी के बर्तनों में बनाई जाती हैं, पकाई जाती हैं। और फिर साथ में चूल्हे के साथ बैठकर खाने का जो आनंद है वो बड़े शहर में मिल जाए तो कहने ही क्या, यही इनकी एक कोशिश है। अब कमर्शियल बात कर लेते हैं कि कितना प्रॉफिटेबल हो सकता है। लोग ज्यादातर चाहते हैं कि जहां ये बन रहा है वहीं खाया जाए, क्योंकि गरम-गरम खाएंगे तो टेस्ट बढ़ जाता है। अब बात कर लें कि इसमें मेन्यू में जो चार्ज कितना रहता है, तो दो सौ ढाई सौ रुपए की प्लेट रखी हुई है। इसमें रोटियां हैं, मक्खन है, दो सब्जियां हैं, दाल है, सब्जी है, चटनी है और लस्सी है और रायता भी है शायद। तो इस तरह का मेन्यू में दो सौ रुपए इजीली लोग देने को तैयार होते हैं इतना टेस्टी भोजन करने के लिए। ढाई सौ में कुछ थोड़ा और एडिशन होता है, तो दो सौ ढाई सौ बड़े शहरों में इस तरह का ये भोजन मिलना कोई बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं है और लोग इजीली इसे देना पसंद करते हैं, बट उन्हें ये टेस्ट मिलना चाहिए। तो इस तरह से अगर आपके पास 20 से 30 कस्टमर भी डेली आ जाते हैं ये भोजन करने के लिए, तो 6 से 7 या 8 हजार रुपए की सेल हो सकती है। फूड में मार्जिन ज्यादा होता है लेकिन मेहनत भी ज्यादा होती है। तो अगर मेहनत करने का मादा है, मैनेजमेंट करने की टैलेंट है, तो इस तरह का जो दादी नानी वाली देसी रसोई बड़े शहरों में बहुत अच्छा प्रॉफिटेबल वेंचर हो सकता है। अगर अभी सुमन जी की बात करें तो वॉल्यूम कम है, तो इसलिए नो प्रॉफिट नो लॉस पे है। वॉल्यूम जितना बढ़ेगा यानी कि कस्टमर बढ़ेंगे तो प्रॉफिट आना शुरू होगा। अभी ये शौकिया कर रही हैं। कई बार ऐसा होता है कि आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलते हैं, प्रॉफिट बहुत ज्यादा बताया जाता है, पर Technical Farming में आपको ऑथेंटिक चीजें दिखाई जाती हैं, जितना प्रॉफिट संभावना होती है वही दिखाया जाता है। तो अभी ये नो प्रॉफिट नो लॉस पे काम कर रही है, बट आपको टेस्ट देने की एक शुरुआत की है। अगर सेक्टर 46 गुरुग्राम के आसपास आप रहते हैं तो नंबर हमने दिया हुआ, आप संपर्क करके यहाँ पर ये इस भोजन का लुत्फ उठा सकते हैं। एक चीज और बता दूं कि ये जो मिट्टी के बर्तन है ये शुद्ध होने चाहिए, इनको इनमें खाना बनाना भी एक अलग तरह की कला है, तो वो भी आपको जानकारी होनी चाहिए। और हमने क-, पीछे कई वीडियो में मिट्टी के बर्तन जो शुद्ध तरीके से बनाते हैं उनके वीडियो भी आपको दिखाए हैं। आप अगर मिट्टी के बर्तनों में इंटरेस्ट है तो उनसे भी संपर्क कर सकते हैं और बाकी यहाँ ये शुद्ध खाने के लिए सुमन जी से बात कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करें। जुड़े रहे Technical Farming से। नमस्कार, जय हिंद।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।